नमस्कार दोस्तों, मैं कर्नल अजय, CEO ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 19 मार्च सन 2022 शनिवार। दोस्तों, इस एपिसोड में हम चर्चा कर रहे हैं कॉटन की, यानी कपास के ऊपर कि क्या सूचना है। आज के इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे लोअर राजस्थान में कॉटन के की, की सूचनाएं। मिलों की मांग बढ़ने से लोअर राजस्थान में कॉटन यानी कपास महंगी बताई जा रही है और दैनिक अराइवल भी कम बताई जा रही है। मिलों के मांग यानी स्पिनिंग मिलों की मांग बढ़ने के कारण शनिवार को लोअर राजस्थान में मंडियों में कपास यानी कॉटन महंगी हो गई है, जबकि राज्य की मंडियों में कपास की दैनिक आवक स्थिर हो गई है और राजस्थान के कपास उत्पादक क्षेत्रों में मौसम साफ है और व्यापारियों व्यापारियों की बात सुने तो राज्य की मंडियों में कपास की दैनिक अराइवल सामान्य की तुलना से काफ़ी कम हो रही है, जिसके कारण राजस्थान राज्य की लगभग नब्बे फीसदी जिनिंग मिल परेशानियों में आ चुकी हैं। जिनर्स ने किसानों से बड़े भाव की कपास खरीदी हुई है, इसलिए जिनर्स भी दाम घटाकर गांठों की बिकवाली नहीं कर रहे हैं। सीसीआई व अन्य एजेंसियों के पास भी कॉटन का बकाया स्टॉक कम बताया जा रहा है, इसलिए चालू सीजन में कॉटन का आयात यानी इंपोर्ट बढ़ने की संभावना है। विदेशी बाजारों में भी दाम तेज तेजी होने से आयात महंगे पड़ने लगे हैं, इसलिए घरेलू मिलों की खरीद बनी रहने से आगे मौजूदा कीमतों में भी और सुधार आने की संभावना है। राजस्थान की मंडियों के कपास की आवक 500 गांठ से की बताई जा रही है। एक गांठ 170 किलो की होती है, जबकि गुरुवार को की भी इतनी ही अराइवल्स हुई थी। राज्य यदि राजस्थान के अलवर, खैरतल और बहरोड लाइन में देखें तो 28.5 mm कॉटन के भाव चौहत्तर हज़ार पाँच सौ से छिहत्तर हज़ार पाँच सौ प्रति कैंडी बताई जा रहे हैं। यहाँ कैंडी तीन सौ पैंसठ किलो की होती है। मेवाड़ विजयनगर लाइन में अट्ठाईस एम एम की कॉटन के भाव उनसठ उनहत्तर हज़ार पाँच सौ से पचहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति कैंडी रहे हैं। मारवाड़ लाइन में देखें तो कॉटन के भाव तिहत्तर हज़ार पाँच सौ से छिहत्तर हज़ार रुपये प्रति कैंडी रहे हैं। राजस्थान की मंडियों में बिनोला के भाव पैंतीस सौ से चार हज़ार रुपये और कपास के भाव के भाव आठ हज़ार से दस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल बताए जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त यदि हम दक्षिण भारत से भी देखें तो गुंटूर में अराइवल 700 बेल्स की बताई जा रही है। कपास 9000 से 10250 के बीच की बिक रही है। एक कैंडी 29 एम एम की इक्यासी हज़ार से तिरासी हज़ार के बता बताया जा रहा है और कॉटन सीड 4000 से इकतालीस सौ रुपये के भाव बताए जा रहे हैं। अडोनी से खबर निकल के आ रही है, अराइवल 80 बेल्स की है और कपास पिचासी से दस हज़ार पाँच सौ बीस के रूप में बिक रही है। कैंडी इक्यासी हज़ार से बयासी हज़ार पाँच सौ के भाव हैं और कॉटन सीड चार हज़ार से चौवालीस सौ पचास के भाव बताए जा रहे हैं। दोस्तों, ये है कॉटन पे अपडेट।
याद कीजिए, कॉटन में हमने आपको पिछले साल सितंबर में ही अद्भुत तेजी की अग्रिम भविष्यवाणी की थी, खुलेआम सभी व्यापारियों के बीच में, मिल ऑनर्स के बीच में और मार्केट विशेषज्ञों के बीच में ज़बरदस्त तेज़ी दर्ज हुई। और याद कीजिए, जब और उस, हम लगातार इस पर अपडेट दे रहे हैं कि इस बार कॉटन के अंदर किसान होंगे मालामाल, ये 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 सफ़ेद सोना सिद्ध होगी। ये हमने सितंबर में सितंबर 2021 में ही कहा था और ऐसा ही बाज़ारों में हुआ। अब कॉटन के अंदर आगे क्या संभावनाएं बनेगी, क्या तेज़ी, बहुत तेज़ी आने वाली है या फिर मंदी, तेज़ी कब कब बनेगी और मंदी कहाँ से बनेगी, इसकी विशेष रिपोर्ट के लिए जो कॉटन यानी कप के मिलर्स हैं, जिनर्स हैं या स्पिनर स्पिनिंग मिल के ऑनर्स हैं या फिर स्टॉकिस्ट हैं, वो हमसे भुगतान कर विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो रहा है, उसको आप ज़रूर ध्यान से नोट कर लें। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन यानी घंटी के निशान को भी आप प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचाई जा सके, चाहे वो सोना चांदी हो, शेयर बाज़ार हो, कपास हो, सोयाबीन हो, दालें हो या फिर मसाले, इन सभी पर विशेष सूचनाएँ आप तक पहुँचाई जाएगी। और दोस्तों, एक और याद रखिए, एक और महत्वपूर्ण सूचना, हमारा एक विशेष शो मार्क बाजार के सितारे दस बजकर पंद्रह मिनट से दस बजकर पैंतालीस मिनट के बीच आधे घंटा लाइव मार्केट के अंदर हमारी रिकमेंडेशन मंडे टू फ्राइडे यानी सोमवार टू फ्राइडे यानी शुक्रवार तक को देखना ना भूलें। All the very best, good luck, happy trading.